हाय बच्चों, आज हम फिर से एक नई कहानी पढ़ेंगे आप सभी के साथ और आप कहानी को मेरे साथ स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। और आज की कहानी आ, चलो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इसका नाम है फनी की चंचल चप्पल, जिसके लिखा है Sridala Swami ने, इलस्ट्रेट किया है Sanjay Sarkar ने और पब्लिश किया है Pratham बुक्स ने। यहाँ पर हम एक लड़के की कहानी पढ़ेंगे और बहुत ही चंचल कहानी है। तो जैसे कि कहानी का नाम है फ़णि की चंचल चप्पल। तो चंचल का मतलब क्या है आपके अनुसार? आ, मेरे अनुसार कि चंचल यानी कि नटखट, शरारती, है ना। तो चंचल चप्पल की कहानी, और किसकी है वो चप्पल? फनी की। तो हम स्टार्ट करते हैं। फनी हर जगह देर से पहुंचता है या वह पहुंचता है जहां उसे नहीं होना चाहिए। तुम्हारे टीचर क्यों कहते हैं कि तुम हमेशा स्कूल देर से पहुंचते हो फनी? उसके पिताजी पूछते हैं, थोड़े गुस्से में हैं। और तुम घर से तो काफ़ी जल्दी निकल जाते हो, मेरा कसूर नहीं है बाबा, फनी कहता है। ओह, यहाँ पर फनी, उसके पापा, उसकी मम्मी और उसकी सिस्टर खड़े हैं और उसके पापा काफ़ी गुस्से में हैं। फनी से पूछ रहे हैं कि तुम हमेशा स्कूल में देर से क्यों पहुंचते हो, घर से तो काफ़ी जल्दी निकल जाते हो लेकिन स्कूल में बहुत लेट क्यों पहुंचते हो? तो फनी क्या कहता है, मेरा कसूर नहीं है बाबा। आगे देखते हैं किसका कसूर है फिर। उसकी माँ पूछती है कि हर शाम को वह टीवी के सामने क्यों बैठा रहता है, जबकि उसे और बच्चों के साथ खेलना चाहिए। फिर फनी क्या कहता है, मेरा कसूर नहीं है माँ। ओहो, अब यहाँ भी फनी अपना कसूर नहीं मान रहा है, तो किसका कसूर है फिर? किसका फॉल्ट हो सकता है कि स्कूल में जाने के लिए भी फनी फॉल्ट नहीं लेता है अपना, और वो शाम को टीवी भी देखता रहता है। तो टीवी क्यों देखता है वैसे वो? शायद उसको बाहर की गेम पसंद नहीं है या उसके दोस्त नहीं हैं, है ना, तो इसीलिए वो हमेशा टीवी देखता रहता है घर पर स्कूल से आके। लेकिन उसकी मम्मी कहते हैं कि उसे और बच्चों के साथ खेलना चाहिए ना। तो फनी क्या कहता है, मेरा कसूर नहीं है माँ। उसका कसूर क्यों नहीं है? उसके माँ बाबा जानना चाहते हैं। माँ बाबा यानी माँ और पापा जानना चाहते हैं। यही बात जानना चाहते हैं उसके टीचर, दोस्त और उसकी बहन, जिसने एक बार उसे खत डालने को दिया था। यहाँ पर सब लोग गुस्से में हैं और उसकी वजह पूछना चाहते हैं कि फनी, तुम तुम्हारा कसूर क्यों नहीं है, हमें बताओ।
और उसकी बहन कहती है, मैंने तुम्हें एक बार खत डालने को दिया था, लेकिन वो भी नहीं पहुँचा। लेकिन उसमें भी फनी अपना कसूर नहीं मानता है। क्यों? तुम्हारा कसूर क्यों नहीं है? वे सब पूछते हैं। यह सब मेरी चप्पलों की वजह से है, फणी बुदबुदाता है। अच्छा, ये तो हमने सोचा ही नहीं था, है ना? हमने भी नहीं सोचा कि फनी की चप्पलें इसकी जिम्मेवार हो सकती है फनी को लेट पहुंचाने के लिए या फनी को काम ना करवाने के लिए जिम्मेदार है उसकी चप्पलें। आपको क्या लगता है? सोचो साथ ही साथ, है ना? क्योंकि हमारे अंदर एक आवाज़ होती है जिस जो हमारे दिमाग की आवाज़ होती है, उसमें सोचो कि इस वजह के लिए क्या फनी जिम्मेदार है या उसकी चप्पलें। आगे हम कहानी भी साथ साथ पढ़ते हैं। ठीक से बोलो फनी, सीधे खड़े हो, कंधे पीछे। यह कौन थे? फनी की कक्षा के अध्यापक थे। उससे पूछ रहे हैं कुछ। फिर फनी उसको समझाता है। अच्छा, टीचर क्या पूछ रहे हैं कि लेट क्यों हो? फिर फनी उनको समझाता है, क्या समझाता है कि जब भी वह स्कूल का रास्ता पकड़ता है, उसकी चप्पलों को एक और भी अच्छा रास्ता मालूम होता है। कभी भी वह रास्ता आम के पेड़ की बगल से गुजरता है, जिस पर बढ़िया हरे आम लटके होते हैं। अरे वाह, गर्मी के मौसम में आम कितने अच्छे लगते हैं ना। ऐसा रास्ता हो तो हर कोई यहाँ से जाएगा स्कूल, है ना? क्योंकि रास्ते में हम आम खाते खाते जाएंगे। फिर कभी जब उसके पैरों पर पसीना आने लगता है तो चप्पलें उसे स्कूल एक ऐसे रास्ते से ले जाती हैं जो ठंडे तालाब के पास से निकलता है। वाह, गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा पानी, वहाँ पर वो अपने पैरों को देता धोता है, जो उसके पैरों को काफ़ी ठंडक देते हैं। तो उसकी चप्पलें उसे ऐसे रास्ते पर ले जाती हैं। और चप्पलों को सात पिठुओं पर फेंके जाने से टीवी देखना ज़्यादा बात है, यह तो सबको पता होना चाहिए। अगली बार तुम्हारी चप्पलें खत डालने न जाना चाहे तो कम से कम मुझे बता तो देना। कौन कहता है? फनी की बहन गुस्से में बड़बड़ाती है कि अगली बार अगर तुम्हारी चप्पलें खत डालने न जाना चाहें तो कम से कम मुझे बता तो देना। ओ, अब देखते हैं आगे क्या हुआ फनी के साथ।
किसी को फनी की बात पर विश्वास नहीं है। आज फनी की माँ उसके लिए कुछ लाई है। फनी बहुत खुश है। अच्छा, हम देखेंगे कि फनी के लिए क्या लाई है उसकी मम्मी। लेकिन इससे पहले अभी हमने कहानी पढ़ी कि सब जगह उसकी चप्पलें उसको लेट करवाती हैं। स्कूल जाते हुए भी कभी वो राम के रास्ते से उसको चप्पलें ले जाती हैं, कभी वो तालाब के रास्ते से जाता है, जब उसके पैरों में पसीने आते तो वहाँ ठंडे ठंडे पानी में धोते जाता है। उसकी चप्पलें उसको लेकर जाती है या फनी खुद जाता है, है ना? हम सोचते हैं साथ ही साथ। और आज क्या है, आज फनी की मम्मी उसके लिए कुछ लाई है। फनी बहुत खुश है। वह डिब्बा खोल कर निकालता है, एक जोड़ी नई चप्पल। कौन सोचता है? फनी। अब उसकी नई चप्पलें आ गई तो क्या होगा? क्या फनी अब भी अपनी चप्पलों को कसूरवार मानेगा हर चीज के लिए, हर जगह पर लेट होने के लिए? क्या होगा फनी के साथ? उसकी माँ मुस्कुरा रही है कि फनी की देखो अब नई चप्पल आ गई है, अब वो कहीं भी लेट नहीं होगा। पर फनी ज़्यादा खुश नहीं लग रहा, पता नहीं क्यों। अब भी सोचो कि फनी खुश क्यों नहीं है। जब नई चप्पलें आती हैं तो हम तो बहुत खुश होते हैं, लेकिन फनी खुश नहीं है। क्या कारण हो सकता है कि फनी खुश क्यों नहीं है? मुझे तो लग रहा है कि फनी शायद इसलिए खुश नहीं है कि उसकी नई चप्पलें पता नहीं उसे नए नए रास्तों पर से लेकर जाएंगी या नहीं, या फिर वो पानी में मेरे पैरों को भिगोने देगी या नहीं, ये भी नहीं जानता फनी। तो आपको क्या लगता है कि फनी की पुरानी चप्पलें ही जिम्मेदार हैं? क्या ऐसी कोई चप्पलें होती हैं जो अपने आप से रास्ता बताती हैं? ये चप्पल का काम है या हमारे दिमाग का? सोचो इस बारे में, है ना? और क्या समझ में आया कि कौन जिम्मेदार है, उसके बारे में हमें ज़रूर बताना, ठीक है? कल हम फिर से मिलेंगे एक और नई और मज़ेदार कहानी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और सोचते रहिए। बाय।